हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं phylum Ctenophora के जनरल कैरेक्टर के बारे में। इससे पहले मैंने phylum Coelenterata को ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके देख लें। आज हम बात करेंगे phylum Ctenophora के बारे में। टीनोफोरा का मतलब ही होता है, टीनो मीन्स होता है काम और फोर्स मीन्स होता है बियरिंग। इसका मतलब काम, काम बियरिंग होते हैं। आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट कैरेक्टर स्क्लूली मेराइन, मतलब मोस्टली जो एनिमल्स होते हैं टीनोफोरा के वो मराइन होते हैं। Second character body pear shape. Pear shape का मतलब नाशपाती के आकार का सिलेंड्रिकल फ्लैट और रिबन शेप, या तो फ्लैट होगी या तो रिबन शेप होगी। Third by symmetry biradial. Fourth character external surface with eight vertical rows of comb plate of fuse cilia for locomotion, hence the name comb jelly. इसका मतलब इसमें एट वर्टिकल रॉज पाए जाते हैं कॉम्ब जेली के, जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, इसलिए इन्हें कॉम्ब जेलीज भी कहा जाता है। Fifth character tissue grade of organisation. Tissue grade of organisation का मतलब कि इनकी जान, हम लोग जानते हैं कि जो हमारे बॉडी की स्मॉलेस्ट यूनिट होती है वो सेल होती है। ग्रुप ऑफ सेल टिश्यू का फॉर्मेशन करते हैं और ये टिश्यू वेरियस फंक्शन में हेल्प करते हैं, इसलिए टिश्यू ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। सिक्स कैरेक्टर निमेटोसिस्ट एब्सेंट। हमने सिलेंट्रेटा में देखा कि निमेटोसिस्ट प्रेजेंट होता है जो ऑफेंसिव और डिफेंसिव इन नेचर होता है, लेकिन इस phylum Ctenophora के केस में निमेटोसिस्ट एब्सेंट होता है। Seven a pair lasso cells और कॉलोब्लास्ट प्रेजेंट। इसका मतलब कि जो phylum Coelenterata था उसमें निमेटोसिस्ट प्रेजेंट था, लेकिन इसमें ए पेयर लासो सेल प्रेजेंट होता है। Eight character lasso cells help in the adhesion and capturing of food. इसका मतलब लासो सेल जो होता है वो चिपकने और फूड के कैप्चरिंग में हेल्प करता है। Nine character acoelomate. Acoelomate का मतलब इसमें कोई सिलोम नहीं पाया जाता है।
Circulatory, respiratory and excretory systems are absent. इसका मतलब कि circulatory system, respiratory system and excretory system absent होता है। टेंथ कैरेक्टर हार्माफ्रोडाइट। हार्माफ्रोडाइट का मतलब कि इसमें मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही ऑर्गेनिज्म में पाए जाएँगे। Eleven character development. Development indirect. हमने बताया था कि डेवलपमेंट दो टाइप का होता है, फर्स्ट डायरेक्ट, डायरेक्ट और दूसरा इनडायरेक्ट। डायरेक्ट में लार्वल स्टेज एब्सेंट होता है, जबकि जो इनडायरेक्ट केस होता है उसमें लार्वल स्टेज प्रेजेंट होता है। Twelve character larva cydipeed larva. Cydipeed larva जो होता है वो अक्सर कंपटीशन में पूछा जाता है। Thirteen character alternation of generation absent. इसका मतलब इसमें कोई पॉलिप और मेड्यूसा फॉर्म नहीं पाया जाता है, मतलब वेरियस फॉर्म्स एक ऑर्गेनिज्म के नहीं पाए जाते हैं। और टीनोफोरा के एग्जाम्पल्स है प्लेरोब्रैंकिया, टीनोप्लाना, ईटीसी। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।